जय श्री राम दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल student point VD में। तो I hope आप सभी लोग अच्छे होंगे। तो दोस्तों, हम chemistry का 25 डेज़ crash course कर रहे हैं, जिसमें हम लगभग डे 16 तक अपना 80% सिलेबस कर लिया है। तो हम अब साथ ही साथ previous year paper भी सॉल्व करेंगे, ताकि आप उन सब टॉपिक का रिवीजन हो जाए जो हमने अभी तक कर लिए हैं, और आपको आइडिया भी हो जाएगा कि पेपर किस टाइप में आता है। और अगर आप बाद में यह वीडियो देख रहे हैं तो हमारी PLAYLIST में आपको chemistry का सारा कंटेंट बिल्कुल फ्री मिल जाएगा, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो शुरू करते हैं आज का पेपर। तो दोस्तों, आज हम पढ़ने वाले हैं chemistry medical वालों का 2020 में जो पेपर आया था वो वाल, उस वाले पोर्शन को हम आज कंप्लीट करने वाले हैं। तो जिसमें पहला क्वेश्चन है हमारा, the bond order of O two plus, O two positive का बॉन्ड ऑर्डर हमारे को निकालना है। तो दोस्तों, इसकी एक इलेक्ट्रॉन कॉन्फ़िगरेशन होती है एम ओ टी की। एम ओ टी का मतलब है मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी की एक इलेक्ट्रॉन कॉन्फ़िगरेशन होती है, वो आपको पता होना ज़रूरी है। दोस्तों, मैं एक बार लिख देता हूँ उस इलेक्ट्रॉन कॉन्फ़िगरेशन को। तो इसकी इलेक्ट्रॉन कॉन्फ़िगरेशन होती है दोस्तों सिग्मा वन एस, ठीक है दोस्तों। उसके बाद आता है फिर से सिग्मा स्टार वन एस, ठीक है दोस्तों। मेरे साथ साथ आप भी इसको एक बार कॉपी में लिख लो क्योंकि बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। उसके बाद आता है सिग्मा टू एस, ठीक है दोस्तों। फिर से आता है सिग्मा स्टार टू एस, ठीक है दोस्तों। जो स्टार वाले कंपाउंड होते हैं वो एंटी बॉन्डिंग होते हैं, ठीक है दोस्तों। उसके बाद आता है सिग्मा टू पी जेड, ठीक है दोस्तों। उसके बाद pi two P X which is equal to pi two P Y, ठीक है दोस्तों। पाई टू पी एक्स है दोस्तों यहाँ पे X which is equal to pi two P Y, ठीक है दोस्तों। साथ में अब इसके साथ क्या होगा, फिर से स्टार वाले लिखेंगे। तो स्टार वाले कौन से लिखेंगे दोस्तों, ये, ये वाले स्टार वाले लिखेंगे हम, साथ में ये वाले स्टार वाले भी लिखने पड़ेंगे दोस्तों। तो ये वाले कैसे होंगे हमारे पास, इसको लिखते हैं हम दोबारा से। तो ये होंगे हमारे पास, देखो क्या सिग्मा था यहाँ पे, तो ये होगा हमारे पास सिग्मा स्टार टू पी जेड, साथ में pi star two P X which is equal to pi star two P Y, ठीक है दोस्तों। तो हमारे को किसका निकालना है, हमारे को निकालना है ऑक्सीजन ओ टू। किसका निकालना हमारे को दोस्तों, ओ टू प्लस का। तो ओ टू प्लस में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं हमारे पास, फिफ्टीन। कितने होते हैं दोस्तों, फिफ्टीन, क्योंकि ओ टू में सिक्सटीन होते हैं, प्लस का निशान लगाया तो कितने होंगे, फिफ्टीन होंगे। तो फिफ्टीन इलेक्ट्रॉन भरेंगे हम दोस्तों। दो इसमें आ जाएंगे, ठीक है दोस्तों, दो इसमें आ जाएंगे, मैं दोबारा से आपको बता देता हूँ कि दो इसमें आ जाएंगे दोस्तों, दो इसमें आ गए चार, दो इसमें आ गए छः, दो इसमें आ गए आठ, दो इसमें आ गए दस, दो इसमें आ गए बारह, दो इसमें आ गए चौदह और एक इसमें आ गया पंद्रह। ठीक है दोस्तों, कितने भरने थे हमारे को? पन्ना भरने दो, दो चार, दो छः, दो आठ, दो दस, दो बारह, तेरह, चौदह और एक पंद्रह। ठीक है दोस्तों, यहाँ तक आपने सबने इलेक्ट्रॉन कॉन्फ़िगरेशन लिख ली। अब दोस्तों इसके बाद क्या निकालते हैं हम, हाफ, इसके बाद निकालते हैं हम बॉन्ड ऑर्डर। बॉन्ड ऑर्डर का फार्मूला होता है दोस्तों number of bonding minus anti bonding. क्या फार्मूला होता है? Number of bonding minus anti bonding. तो इसमें दोस्तों एंटी बॉन्डिंग कितने वाले, पहले हमारे को एंटी बॉन्डिंग पता होना चाहिए। एंटी बॉन्डिंग कितने हैं दोस्तों, जिसमें स्टार लगा है, देखो एक इसमें स्टार लगा है तो दो एंटी बॉन्डिंग है, एक इसमें स्टार लगा है चार एंटी बॉन्डिंग है। ठीक है दोस्तों, एक इसमें स्टार लगा है पाँच, तो कितने एंटी बॉन्डिंग है, पाँच एंटी बॉन्डिंग है। और नंबर ऑफ बॉन्डिंग कितने बचे दोस्तों, दो, चार, छः, आठ, दस। मतलब इसका फार्मूला होता है दोस्तों हमारे पास half number of bonding minus number of anti bonding. A B लिख दिया मैंने इसको, नंबर ऑफ एंटी बॉन्डिंग। तो हाफ नंबर ऑफ बॉन्डिंग कितने थे दस, माइनस एंटी बॉन्डिंग कितने थे फाइव, तो कितना आ गया दोस्तों फाइव बटे टू, फाइव बटे टू कितना होता है हमारे पास टू पॉइंट फाइव होता है। तो दोस्तों इसका आंसर हमारे पास कितना होना था two point five, option number D is right answer. Next दोस्तों, in homologous series the two consecutive compound differ by, जो होमोलोगस सीरीज में होती है उसमें कंसेक्यूटिव कंपाउंड्स का डिफरेंस बताना दोस्तों। ये हमारे पिछले प्रीवियस ईयर जो हमारा MEDICAL वालों को 2022 का पेपर था उसमें भी ये वाला क्वेश्चन आया था दोस्तों, क्योंकि hptet में बहुत से क्वेश्चन रिपीट होते हैं। अगर आप प्रीवियस ईयर सारे पेपर भी पढ़ के जाएंगे तो उसमें भी आप थर्टी आउट ऑफ ट्वेंटी या फिफ्टी नंबर तो आराम से ले ही सकते हो। ठीक है दोस्तों, तो होमोलोगस सीरीज क्या होती है हमारे पास, सी एच फोर मैंने आपको बताई थी, उसमें भी सी टू एच सिक्स। ठीक है दोस्तों, कितनी होती है सी टू एच सिक्स होती है, तो इन दोनों को माइनस करना है। ठीक है दोस्तों, तो सी दो यहाँ पे एक सी है, तो दो में से एक गया, सी एक बच जाएगा। यहाँ पे एच कितने छः, एच कितने चार, तो छः में से चार गए तो एच कितने आ जाएंगे दो, सी एच टू। तो डिफरेंस कितना आ जाएगा इनका सी एच टू। तो option number B is right answer. Next question है malachite is the ore of. तो ये तो दोस्तों ओर वाला क्वेश्चन आपको मैं बहुत अभी तक जितने हमने पेपर किए उनमें सब में बता चुका हूँ कि ओर वाला क्वेश्चन आता ही आता है। एक ओर हो गया, एक रिएक्टिविटी सीरीज हो गई, इनसे क्वेश्चन आता ही आता है दोस्तों। और रिएक्टिविटी सीरीज की मैंने ट्रिक बताई थी, ओर्स की मैंने अपनी वीडियोस में ट्रिक करवाई आपको, जो हमारा twenty five days crash course है उनमें मैंने इन सब की ट्रिक करवा रखी है दोस्तों, एक बार उन वीडियोज़ को ज़रूर देख लेना। तो मैलेचाइट किसका और होता है दोस्तों, कॉपर का। किसका और होता है हमारे पास, कॉपर का और होता है। नेक्स्ट हमारे पास, ये हमारे पास पॉलीमर वाले चैप्टर से क्वेश्चन आया था कि polytetrafluoroethylene is used for, मतलब इसको हम P T, P T F E भी बोलते हैं। पी टी एफ ई का मतलब है फ्लोरो पॉली टेट्रा फ्लोरो इथाइलिन। तो ये दोस्तों कहाँ यूज़ होता है हमारे जो कुकिंग पैन्स वगैरह में होते हैं, नॉन स्टिकी, जितने भी जो नॉन स्टिकी बोलते हैं, नॉन स्टिकी हमारे पास पैन है, तो उनके लिए वो किससे बना होता है दोस्तों, पॉली टेट्रा फ्लोरो इथाइलिन से। तो option number A is right answer.
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, the reaction between alcohol and the carboxylic acid is called. उसको क्या बोलते हैं दोस्तों, हमने अपनी वीडियोस में कर रहा था, अल्कोहल और कार्बो एसिड वाले रिएक्शन से क्या बनता है दोस्तों, एस क्या बनता है हमारे पास, एस्टर बनता है। क्या बोलता है दोस्तों, एस्टर बनता है। एस्टर बनता है तो उसको क्या बोलते हैं, एस्टरिफिकेशन रिएक्शन भी बोलते हैं दोस्तों। यहाँ मैंने वीडियो में बना भी रखी है दोस्तों, एक बार देख लो आप कि यहाँ क्या था, अल्कोहल था, अल्कोहल से हमने अल्कोहल और ये क्या था दोस्तों, एसिड, ठीक है दोस्तों ये एसिड था हमारे पास और ये क्या था, अल्कोहल। एसिड और अल्कोहल से क्या बना, एस्टर। एस्टर का क्या फार्मूला होता है, R C double bond O O R. इसको क्या बोलते हैं हम, एस्टर बोलते हैं दोस्तों। तो ये एस्टर बनता हमारा किससे, अल्कोहल और कार्बोक्सिलिक एसिड से, इसलिए इसको क्या बोलते हैं हम, एस्टरिफिकेशन रिएक्शन भी बोलते हैं। ठीक है दोस्तों, तो बढ़ते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, which one of the following has the highest dipole moment. इनमें से सबसे ज़्यादा डाइपोल मोमेंट किसका है? तो दोस्तों जिसमें एच ज़्यादा, सी एच थ्री, उसका सबसे ज़्यादा हमारे पास डाइपोल मोमेंट है। तो यहाँ पे देखो कोई भी एच नहीं तो इसका डाइपोल मोमेंट हमारे पास दोस्तों ज़ीरो है, इसका भी थोड़ा कम है, उसके बाद उससे ज़्यादा इस नहीं दोस्तों सब, उसके बाद यहाँ पे एक भी एच नहीं तो इसका डाइपोल मोमेंट ज़ीरो, उसके बाद एक एच यहाँ पे तो उसका उससे ज़्यादा है, इसका सी एच टू का उससे थोड़ा ज़्यादा है, और सी एच थ्री इसमें एच कितने दोस्तों, तीन है, तो इसका सबसे ज़्यादा डाइपोल मोमेंट है, तो C H three C L is right answer. Nice next question हमारा, 95% percent ethyl alcohol is called. 95% percent ethyl alcohol को हम क्या बोलते हैं दोस्तों, रेक्टिफाइड स्पिरिट भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको हम, रेक्टिफाइड स्पिरिट भी बोलते हैं। ये दोस्तों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको क्या बोलते हैं हम, रेक्टिफाइड स्पिरिट भी बोलते हैं। अगर 95% परसेंट हमारे पास अल्कोहल, उसको क्या बोलते हैं हम, रेक्टिफाइड स्पिरिट भी बोलते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, maximum percentage of poly polysaturated fatty acid is found in. तो maximum percentage of poly unsaturated, poly unsaturated दोस्तों क्या है, poly unsaturated fatty acid is found in, किसमें पाया जाता है दोस्तों? तो ये पाया जाता है हमारे पास सनफ्लावर में। तो सनफ्लावर इज राइट आंसर, तो सब इसका आंसर होना था ऑप्शन नंबर सी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास दोस्तों, how many how many ions are produce from the complex, कोई कॉम्प्लेक्स कंपाउंड दिया हमारे पास, उसमें कितने आयंस प्रेजेंट है हमारे पास। तो ये क्वेश्चन दोस्तों नाइन्थ चैप्टर से आया, प्लस टू की बुक से, कोऑर्डिनेशन कंपाउंड वाले चैप्टर से क्वेश्चन आया दोस्तों। तो हमारे पास क्या कोऑर्डिनेशन कंपाउंड है, C O N S three six C L two. दोस्तों जब हम इसको तोड़ेंगे तो कैसे टूटता है दोस्तों, ये वाला कॉम्प्लेक्स कंपाउंड है तो ये वाला अलग टूटता है, ये वाला अलग टूटता है। तो कॉम्प्लेक्स कंपाउंड में यही डिफरेंस होता है डबल साल्ट और कॉम्प्लेक्स कंपाउंड में कि डबल साल्ट पूरे आयंस में टूट जाता है, पर ये जो हमारे पास कॉम्प्लेक्स कंपाउंड होते हैं पूरे आयंस में नहीं टूटते हैं। तो ये कैसे टूटेगा दोस्तों, हमारे पास C O N H three six positive, मैं यहाँ लिख लेता हूँ दोस्तों, C O N H three six positive plus ये टूटेगा टू सी एल नेगेटिव में। तो दोस्तों इसमें पूछा था कितने आयंस प्रेजेंट थे, तो दो इसमें होते हैं और पॉजिटिव निशान एक इसमें होता है। तो कितने आयंस टोटल प्रेजेंट है दोस्तों इसमें, तीन आयंस प्रेजेंट है। तो option number three is right answer. Next question हमारा, the melting point of ice is, ice का मेल्टिंग पॉइंट कितना होता है दोस्तों, यहाँ पे ध्यान से रखना दोस्तों, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
मैं लिख देता हूँ इसको कि हमने ये अपनी वीडियोस में पढ़ा था कि आइस का मेल्टिंग पॉइंट प्रॉपर कितना होता है दोस्तों। वैसे तो मैं ऐसे लिख देते टू सेवेंटी, वैसे तो मैं ऐसे लिखते टू सेवेंटी थ्री केल्विन होता, पर अगर दोस्तों प्रॉपर पूछा हो तो प्रॉपर कितना होता है दोस्तों two seventy three point one six kelvin. कितना होता है दोस्तों two seventy three point one six kelvin. तो यहाँ पे दोस्तों सब में टू सेवेंटी थ्री थ्री था, तो एक्चुअल में इसका प्रॉपर आंसर कितना होता है ना two seventy three point one six kelvin. ठीक है दोस्तों, बढ़ते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है the an aqueous solution of borax is. तो बोरेक्स जो एक्वस सॉल्यूशन है हमारे पास वो उसका वो क्या होता है दोस्तों, न्यूट्रल होता है, एम्फोरेटिक होता है, बेसिक होता है, एसिडिक होता है। एक बात आपको दोस्तों पता होनी चाहिए कि बोरेक्स का फार्मूला क्या है दोस्तों, N A two B four O five O H का four point eight H two O. ठीक है दोस्तों, ये इसका बोरेक्स का फार्मूला है हमारे पास। और बोरेक्स हमारा सोडियम का और होता है दोस्तों, तो और वाले चैप्टर से क्वेश्चन आया था, वो कैसा होता है दोस्तों, वो होता है हमारे पास बेसिक। कैसा होता है दोस्तों, वो हमारे पास बेसिक इन सॉल्यूशन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा दी नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, a reaction A B C D. एक रिएक्शन दोस्तों जिसमें रिएक्शन क्या है हमारे पास, एक रिएक्शन हमारे पास A plus B, A plus B वो क्या दे रहा है हमारे पास डी, एक कंपाउंड ए प्लस बी वो क्या दे रहा है सी प्लस डी, और साथ में क्या निकल रही है दोस्तों, हीट निकल रही है। ठीक है, तो हीट निकलती है तो हमारे पास क्या होगा, ये तो हमारे पास एक्सोथर्मिक रिएक्शन है। ठीक है, डेल्टा, ठीक है, तो हमारे पास गिब्स वाली इक्वेशन क्या थी दोस्तों, हमने अपनी वीडियोस में मैंने ये वाला क्वेश्चन करवाया था आपको, delta G equal to delta H minus T delta S. क्या है दोस्तों, delta G equal to delta H minus T delta S. तो इन्होंने बोला कि एंट्रोपी क्या हमारे पास पॉजिटिव है, मतलब डेल्टा एच की वैल्यू क्या हमारे पास पॉजिटिव है, तो पॉजिटिव नेगेटिव नेगेटिव ही रहेगा दोस्तों। डेल्टा एच की वैल्यू कितनी है हमारे पास, नेगेटिव है, तो नेगेटिव ये नेगेटिव आ गया दोस्तों, ये नेगेटिव आएगा तो डेल्टा जी की वैल्यू क्या आ जाएगी हमारे पास, नेगेटिव आ जाएगी। और अगर डेल्टा जी की वैल्यू हमारे पास नेगेटिव है तो कौन सी रिएक्शन होती है दोस्तों, जिन जिन्होंने वीडियो रख दे रख रखी है वो खुद बता देंगे क्या रिएक्शन होती है, कौन सी होती है दोस्तों, स्पॉन्टेनियस। कौन सी होती है, स्पॉन्टेनियस। और जब भी स्पॉन्टेनियस रिएक्शन होती है वो किस में होती है दोस्तों, पॉसिबल एट एनी टेम्परेचर, किसी भी टेम्परेचर पे वो पॉसिबल होती है। तो इसका रिएक्शन होना था हमारे पास, आंसर होना था option number D is right answer. Next question हमारा यूनिट ऑफ विस्कोसिटी। विस्कोसिटी की यूनिट क्या है दोस्तों, तो इसकी यूनिट होती है विस्कोसिटी की हमारे पास पॉइज, पर ये दोस्तों हमारे पास सी जी एस यूनिट होती है। ठीक है दोस्तों, ये किस में होती है, सी जी एस में। और अगर विस्कोसिटी की हमारे पास ऐसा यूनिट पूछा हो तो वो होती है पास्कल सेकंड। क्या होती है दोस्तों, P A dot S, pascal into second. तो अगर एस आई में पूछा तो पास्कल इंटू सेकंड होती है, और अगर सी जी एस में पूछा तो इसकी विस्कोसिटी की यूनिट क्या होती है दोस्तों, पॉइज होती है।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, which of the following oxide is strongly acidic. तो इसका इनमें से हमारे पास सबसे स्ट्रांगली ऑक्साइड सबसे ज़्यादा एसिडिक कौन सा होता है दोस्तों? तो वो होता है हमारे पास C L two O seven. क्यों होता है दोस्तों सबसे ज़्यादा एसिड? क्योंकि ये क्या है दोस्तों, क्लोरीन क्या है हमारे पास नॉन मेटल्स है, तो नॉन मेटल्स के ऑक्साइड क्या होते हैं हमेशा दोस्तों, नॉन मेटल्स के ऑक्साइड क्या होते हैं हमारे पास, एसिडिक होते हैं। क्या होते हैं? एसिडिक होते हैं। तो इसका आंसर क्या होना था हमारे पास, C L two O seven. ठीक है दोस्तों, ये हमने अपने टेंथ की वीडियोस में पढ़ रखा कि और नॉन मेटल के ऑक्साइड हमेशा क्या होते हैं, बेसिक नॉन मेटल के ऑक्साइड हमेशा क्या होते हैं दोस्तों, एसिडिक होते हैं। तो नॉन सी एल टू क्या नॉन मेटल, तो इसका सबसे ज़्यादा ऑक्साइड स्ट्रांगली एसिड कौन सा होना था, C L two O seven होना था। The formula of Epsom salt, तो दोस्तों ये भी हमने और साल्ट चैप्टर में कर रखा था। इप्सम साल्ट का फार्मूला क्या होता है हमारे पास, M G S O four point seven H two O. ये दोस्तों याद रखना कितना होता है, सेवन एच टू ओ। हाइड्रोक्साइड कितना होता है, सेवन, तो सेवन एच टू ओ इसका हमेशा याद रखना। यहाँ पे ऑप्शन में टू एच टू ओ भी है, four simple H two O भी है और M G S O four भी है। तो इसका फार्मूला होता है हमारे पास M G S O four point seven H two O. तो नेक्स्ट हमारे पास the region closest to the earth surface, कौन सा रीजन हमारे पास अर्थ सरफेस के नज़दीक है? तो सबसे पहली लेयर कौन सी होती है दोस्तों, ट्रोपोस्फेयर। कौन सी होती है? ट्रोपोस्फेयर, जिसमें हम लोग रहते हैं उस लेयर को क्या बोलते हैं हम दोस्तों, ट्रोपोस्फेयर बोलते हैं। क्या बोलते हैं हम उसको, ट्रोपोस्फेयर बोलते हैं। तो सबसे नज़दीक होती है हमारे अर्थ के। तो ये इसका राइट आंसर होना था ऑप्शन नंबर ए। स्ट्रेटोस्फेयर में क्या पाया जाता है दोस्तों, ओजोन लेयर किस में पाई जाती है, स्ट्रेटोस्फेयर में पाई जाती है। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। तो बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। The rate of chemical reaction doubles for every ten degree Celsius then on sixty degree Celsius. की रेट ऑफ केमिकल रिएक्शन क्या हो रहा है, डबल हो रहा है किस पे, कि जब हम दस डिग्री, जब हम एवरी दस डिग्री बाद वो क्या हो रहा है, केमिकल रिएक्शन डबल हो जा रहा है जब तक हम सिक्सटी डिग्री सेल्सियस तक पहुंच रहे हैं। तो आपको बताना कि the rate of reaction will increase, rate of reaction कितना इंक्रीज हुआ दोस्तों। तो इसका आंसर थर्टी टू होना था। मैं आपको सॉल्व करके भी बता देता हूँ दोस्तों। मान लेते कि हमारे पास जब हमारे पास टेन डिग्री सेल्सियस था तो हमारे पास कितना रेट था, दो था। तो एवरी हर एक दस डिग्री बाद क्या हो रहा है, वो डबल हो जा रहा है। मतलब अगर पहले दस डिग्री पे दो था तो अगली दस डिग्री कितनी, बीस पे कितना होगा दोस्तों, टू एक हो जाएगा, टू की पावर वन हो जाएगी, ठीक है। बीस पे कितना हो जाएगा, टू की वन पावर हो जाएगी, तीस पे कितना हो जाएगा, दो की पावर दो हो जाएगी, चालीस पे कितना हो जाएगा दोस्तों, दो की पावर तीन हो जाएगी, ठीक है। पचास पे कितना हो जाएगा दोस्तों, दो की पावर चार हो जाएगी, और साठ पे कितना हो जाएगा, दो की पावर पाँच हो जाएगी। कितना हो जाएगा, दो की पावर पाँच हो जाएगी। तो दो की पावर पाँच कितनी होती है दोस्तों, एक दो तीन चार और ये पाँच, दो दो चार, चार दूनी आठ, आठ दो सोलह, सोलह दूना बत्तीस टाइम्स। तो इसका आंसर क्या होना था, option number A is right answer. बढ़ते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Baking powder is a mixture of, जो हमारा बेकिंग पाउडर किसका मिक्सचर होता है, हमारे पास बेकिंग सोडा और टार्टरिक एसिड का मिक्सचर होता है। हमारे पास बेकिंग पाउडर किस किस का मिक्सचर होता है दोस्तों, baking soda and tartaric acid का मिक्सचर होता है। ठीक है दोस्तों, ये क्वेश्चन थोड़ा, ये पेपर जो हमारा था मेडिकल वालों का, इसका chemistry पोर्शन थोड़ा टफ आया हुआ था।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम। During combination of glucose C six H twelve O eight which products are formed. ये तो दोस्तों कंबशन ऑफ ग्लूकोज था, ये तो रिएक्शन ग्लूकोज वाली रिएक्शन होती है दोस्तों। तो यहाँ भी मैंने आपको लिख रखी ग्लूकोज वाली रिएक्शन क्या होती है, C six H twelve O six जब भी हमेशा टूटता है दोस्तों ऑक्सीजन की प्रेजेंस में, तो क्या बनाता है हमारे पास, कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर हमारे पास रिमूव होता है। क्या रिमूव होता है, कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर रिमूव होता है। तो इसका सही आंसर क्या होना था, option number B is right answer. Next question हमारे पास, सिल्वर मेटल जो मेड ज्वेलरी बिकम डार्क, मतलब सिल्वर मेटल की ज्वेलरी क्या हो जाती है, डार्क हो जाती है, और कॉपर मेड की कैसी जाती है दोस्तों, ग्रीन हो जाती है। ये किसकी वजह से होती है दोनों चीज़ें, ये दोनों चीज़ें होती है दोस्तों हमारे पास कोरोजन की वजह से। किसकी वजह से होती है, कोरोजन की वजह से होती है दोस्तों। हमने इसका फार्मूला भी पढ़ा था अपने प्रीवियस ईयर वीडियोज़ में कि जो ग्रीन कॉपर ग्रीन होता है तो उसका फार्मूला क्या होता है दोस्तों, तो ये हमने फार्मूला पढ़ रखा है। ठीक है दोस्तों, आप हमारी प्रीवियस ईयर वीडियोज़ वाली एक बार सीरीज़ देख लेना, उसमें हमने ये फार्मूला भी पढ़ रखा है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, which of the metal will show least reactivity, इनमें से सबसे ज़्यादा लीस्ट रिएक्टिविटी कौन शो करता है दोस्तों। तो आपको रिएक्टिविटी सीरीज से भी फिर से क्वेश्चन आ गया। तो मैं हर एक वीडियोस में अपनी जिसमें भी ये क्वेश्चन रिएक्टिविटी सीरीज आती है तो मैं आपको हर एक उसमें रिएक्टिविटी सीरीज आपको करवाता हूँ। तो दोस्तों एक बार मैं फिर से लिख देता हूँ रिएक्टिविटी सीरीज क्या होता है दोस्तों। Please stop calling me a cute zebra, a cute zebra, I like, I like, like से क्या बनता है लेड दोस्तों, I like her hydrogen, call my smartest A G और ए यू, स्मार्टेस्ट गर्ल। तो which of the following metal will show least reactivity, तो सबसे ज़्यादा रिएक्टिव होता है दोस्तों पोटेशियम, तो इसके बाद किसका होता है कैल्शियम, उसके बाद सोडियम भी होता है, तो सोडियम सबसे, उसके बाद हुआ कैल्शियम हुआ, उसके बाद एल्यूमिनियम हुआ ए एल, ठीक है दोस्तों, और सबसे कम क्या होता है कॉपर होता है दोस्तों सी यू. तो इसका आंसर क्या होना था हमारे पास, C U, copper is right answer. तो रिएक्टिविटी सीरीज़ के आपकी मैं आपको मैंने शॉर्ट ट्रिक बता रखी है दोस्तों, इसको याद कर लेना, मैं बार बार बोल रहा हूँ, रिएक्टिविटी सीरीज से क्वेश्चन आता ही आता है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा जनरली सल्फाइड ओर, ये भी हमने अपनी वीडियोस में कर रहा था कि सल्फाइड ओर को जब भी हम कन्वर्ट करते हैं दोस्तों तो किस प्रोसेस से करते हैं, हमारे को रोस्टिंग से करते हैं, किससे करते हैं हम दोस्तों, रोस्टिंग से करते हैं। आपको मुझे कमेंट बॉक्स में बताना दोस्तों कि कैल्सिनेशन जब हम करते हैं, कैल्सिनेशन को कौन से ओर को हम कन्वर्ट करते हैं, कैल्सिनेशन में हम कौन से ओर को कन्वर्ट करते हैं, मैंने अपनी वीडियो में बता रखा है दोस्तों ये वाला क्वेश्चन भी। तो सल्फाइड ओर को हम किससे कैसे कन्वर्ट करते हैं दोस्तों, रोस्टिंग से कन्वर्ट करते हैं। किससे कन्वर्ट करते हैं, रोस्टिंग से कन्वर्ट करते हैं। तो option number B is right answer. तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे से फिर से रिएक्टिविटी सीरीज का क्वेश्चन था दोस्तों, मैं आपको फिर से रिएक्टिविटी सीरीज लिख लेता हूँ।
तो रिएक्टिविटी सीरीज है हमारी क्या थी दोस्तों, प्लीज़ स्टॉप एन ए दोस्तों calling calcium, calling me magnesium, acute zebra aluminium, cute से कार्बन, जेबरा से जिंक, अक्यूट आई, आई से आयरन दोस्तों, आयरन को हम एफ ही लिखते हैं, आई लाइक हर, लाइक से lead, I P B lead, her H से hydrogen, call my smartest girl, call से दोस्तों copper, my mercury, smartest silver, A G and call my smartest girl, girl G से दोस्तों गोल्ड, ए यू। तो इनमें से दोस्तों कौन सी डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन करेगी? तो डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन क्या होती है दोस्तों, जो ज़्यादा रिएक्टिव होगा वो एक दूसरे अपने कम रिएक्टिव को डिस्प्लेस कर देता है। तो दोस्तों कॉपर में, कॉपर क्या है, सोडियम एन ए ज़्यादा रिएक्टिव है दोस्तों, एन ए क्या है हमारे पास ज़्यादा रिएक्टिव है, एन ए ज़्यादा रिएक्टिव किससे, कैल्शियम कॉपर से, तो ये तो होगा नहीं दोस्तों, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास मैग्नीशियम, मैग्नीशियम भी ज़्यादा रिएक्टिव है किससे दोस्तों, एल्यूमिनियम से, तो मैग्नीशियम पहले आता तो ज़्यादा रिएक्टिव है, तो ये भी दोस्तों होगा नहीं। आयरन, आयरन दोस्तों एफ ई, एफ ई भी पहले आता है किससे दोस्तों, सिल्वर से, ए जी से, तो ये भी दोस्तों ये भी होगा नहीं। तो option number three silver, silver दोस्तों बाद में आता है किसके, कॉपर के। सिल्वर किसके बाद आ रहा है, कॉपर के बाद आ रहा है, तो मतलब कॉपर क्या कर देगा, डिस्प्लेस कर सकता है सिल्वर को। तो कौन सी रिएक्शन होगी दोस्तों, ए जी एन ओ थ्री वाली reaction, solution and copper metal. तो option number D is right answer. तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा the dark zone of candle flame. तो दोस्तों मैंने कैंडल फ्लेम का आपको तीनों जोन बता रखे थे। तो ये होता है दोस्तों आउटर जोन, इससे अंदर वाला होता है क्या बोलते हैं हमारे पास मीडियम, मीडियम में जिसको मॉडरेटर भी बोलते हैं, और उस सबसे ला-, अंदर वाला होता है दोस्तों हमारे पास ब्लैक जोन, ठीक है। तो जो हमारे पास आउटर जोन होता है दोस्तों वो होता है हमारे पास नॉन लुमिनस, एन एल लिख देता हूँ मैं, जो उससे नी-, अंदर वाला होता है वो होता है दोस्तों लुमिनस, और सबसे अंदर वाला कौन सा होता है दोस्तों डार्क जोन। तो डार्क जोन को सबसे हम इनर जोन भी बोलते हैं। तो option number C is right answer. मैंने अपनी वीडियोस में फ्लेम वाले चैप्टर में ये करवा रखा था। Which of the following is not a element of second transition series. तो ये मैं इनमें से कौन सा हमारे पास सेकंड ट्रांजिशन सीरीज का एलिमेंट नहीं है? तो सिल्वर है दोस्तों, मॉलिब्डेनम भी है, जिरकोनियम भी है, तो हमारे पास प्लेटिनम हमारे पास इसका सेकंड ट्रांजिशन सीरीज का नहीं है दोस्तों। प्लेटिनम हमारे पास थर्ड ट्रांजिशन सीरीज का एलिमेंट है, क्योंकि इसका एटॉमिक नंबर कितना होता है दोस्तों, प्लेटिनम का एटॉमिक नंबर कितना होता है दोस्तों, सेवेंटी एट, सॉरी दोस्तों सेवेंटी एट इसका एटॉमिक नंबर है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, the term catalyst was introduced by, catalyst किसने इंट्रोड्यूस किया था दोस्तों, ये किया था हमारा बर्जेलियस ने। किसने किया था, बर्जेलियस ने हमारे पास कैटलिस्ट इन इंट्रोड्यूस किया था। तो ऑप्शन नंबर सी इज इसका right answer. Iron obtained from the blast furnace, जब हम ब्लास्ट फर्नेस करते हैं तो कौन सा आयरन हमारे पास ओबिटेंड होता है, तो वो होता है दोस्तों हमारे पास pig iron. Option number C is right answer. Pig iron हमारे पास ब्लास्ट फर्नेस से ऑब्टेन्ड होता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, which of the following is an electrophilic reagent. तो दोस्तों ये हमारे पास जनरल ऑर्गेनिक chemistry से क्वेश्चन आया है, ये प्लस वन की बुक का क्वेश्चन है, मैकेनिज्म ऑफ इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन से आया है जनरल ऑर्गेनिक chemistry से। तो ये हमारे पास कौन सा इनमें से इलेक्ट्रोफिलिक रिएजेंट होता है, तो हमारे पास A L C L three हमारे पास इलेक्ट्रोफिलिक रिएजेंट होता है दोस्तों। तो option number C is right answer. तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, विच ऑफ दी, नहीं दोस्तों, an element belongs to group number 13 of the periodic table, its oxide should have the formula as. तो दोस्तों इनका ऑक्साइड का फॉर्मूला क्या आता है दोस्तों, तो यहाँ पे मैंने वीडियोस में एक आपको ग्रुप नंबर 13 कौन सा होता है दोस्तों, बोरोन फैमिली होता है। तो जितने बोरोन्स के ऑक्साइड होते हैं क्या होते हैं दोस्तों, बी टू ओ थ्री होता है, ए एल टू ओ थ्री होता है, जी ए टू ओ थ्री होता है, इंडेनियम आई I N two O three होता है। तो इनका जनरल फार्मूला क्या हुआ दोस्तों, एक्स टू ओ थ्री। यहाँ आपको वीडियोस में दिख रहा होगा दोस्तों। तो बोरोन के जितने भी हमारे पास एलिमेंट होते हैं उन सबका जो हमारे पास ऑक्साइड होते हैं वो किस फॉर्म में होते हैं, एक्स टू ओ थ्री की फॉर्म में होते हैं। तो इसका आंसर होना था दोस्तों option number D is right answer. तो option number D is right answer है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, which of the following is a molecular disease. इनमें से मॉलिकुलर डिजीज कौन सा है दोस्तों, तो इसका आंसर हमारे पास कैंसर। तो option number D is right answer. तो आज यहाँ की वीडियो हमारी ख़त्म होती है दोस्तों। तो आई होप अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो हुई है तो हमारे ऐसे ही हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को दोस्तों ज़रूर Subscribe करें। Thanks for watching this.